नमस्कार जोहार आप सभी सिच्छक बंधूं का मेरे ओनलाइन चैनल में स्वागत है ऐसे सिच्छक बंधू जो मेरे चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आता है तो बिलकुल लाइक करना ना भोलें आप सभी को पता है कि आज JSC ने अपनी शुर्ण का कारिक्रम जारी किया है और ये चार्श सब्जेक्ट कॉमर्स हैं कुडुक है उडिया है और अर्भी है इसमें से कॉमर्स का डॉक्मेंट बरिफिकेशन 22 नॉंबर को हुआ था और 22 नॉंबर को होने की बाद जो है अभी बी 41 बच्चों को दुबारा जो है में उनुपस्थित होते हैं उनको फिर से तीन तारीक और छे ना तारीक मार्च में दिया गया है। इसका मतलब है कि अब होली के पहले जो भी टाइम है वो सब कुछ जो है डाउकमट वरिफिकेशन में जा रहा हैesar जो कुछ भी नया होने वाला होगा वो अब होली के बाद ही होगा और जैसा हम जान रहे हैं कि जैसे सी जो है document verification का एक लंबा समय लेती है ये सालो साल आप देखे होंगे 2021 में क्यों document verification भी हुआ है इससे पहले भी document verification का इनका timing बहुत ही लंबा जाता है तो document verification ये start किये हैं तो मुझे लग रहा है ये कारिकरम भी 10 से 15 दिन चलेगा इनका और और भी subject है इनके पास जिसमें मुझे लग रहा है कि इनको अभी भी document verification कराना होगा और अगर document verification कराने का कारिकरम ये आगामी 10 से 15 दिन में खतम कर लें होली के बाद भी है कर समय ले लें एकाध हपते का और सारे subject का खतम कर लें तो सभी बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी बात होगी क्योंकि जो time limit बीट अकर जाएगा time limit बीटने के बाद जो है फिर जो subject में जगा खाली रह जाएगी उनके लिए इनके पास कोई time limit नहीं होगा तो फिर बहुत ही दिक्कत हो जाएगे आप लोगों के पच्च में इस समय जजमेंट है order copy है और साथी साथ time limit है लेकिर फिर भी देखे डिले होने के पूरे chances है अब दिन जितना नजदीक आ चुका है अब किसी भी प्रकार से ऐसा प्रतीत नहीं होता है कि पंदरा मार्स तक ये कर पाएंगे तो order copy होने के बावजूद जो है ऐसा हो रहा है तो अगर किस सब्जेक में CT खाली रह जाएंगे तो उसको दुबारा इनसे करवा पाना बहुत ही मुस्किल हो जाएगा तो ये सभी के लिए ठीक है कि दस दिन पंदरा दिन का और भी समय ये ले ले लेकिन जो प्रक्रिया है उसे पूरी तरह से खतमी करें पूरी सीट्स पर बच्चों को ज्वाइनिंग दें और कोई सीट्स जो है बैक लॉग में ना जाने पाए जिस तरह से बच्चों ने पांच साल इंतजार किया है वैसे दस से पंदरा दिन या एक बहीना वेट और कर सकते हैं लेकिन प्रक्रिया पूरी तरह से खतम कर दें तो ये अच्छी बात होगे तो अभी तो कारिक्रम ने जारी किया है जिस आस में बच्चे बैठे वे थे कि आज इनका रिजल्ट होगा तो रिजल्ट देने का भी कोई मतलम नहीं होगा क्योंकि अगर सीट खाली है तो जाहिर सी बात है कि जब कभी भी ये डिस्टिक चूज करने को कहेंगे तो सबको एक साथ ही कहेंगे तो जो रिजल्ट इन्होंने तीन या चार सब्जेट का दिया है उसका भी कोई मतलम नहीं रहजाएगा क्योंकि जब ये डिस्टिक प्रिफरेंस मांगेंगे तो सबका एक साथ ही मांगेंगे तो रिजल्ट रोक करके डिवी अगर ये करा रहे हैं तो अगर इसे कंप्लीट कर लें सभी सब्जेट का तो ये सब के पक्ष में हैं सभी इससे लभानवित ही होंगे और बच्चे जो छूट जा रहे हैं इनका कहीं बॉर्डर लाइन पर थे अगर वो भी इसमें सब्लित होज आ रहे हैं तो मुझे ही लगता किसी का इससे बुरा होगा अच्छा ही है लेकिन सब कुस थोड़ा सा टाइम लिमिट लेखे करें तो बहुत अच्छी बात है कि अभी कितना दिन तक खिचेगा कब तक ये देंगे ये सारी चीज़े भी अगर ये ओपिन कर दे तो एक तरह से बच्चों को थोड़ा सा समझ में आ जाई ये बाते और वो उस तरीके से वेट कर सकते हैं तो I think कि आज के लिए बस इतना ही है और I hope कि आपको वीडियो पसंद आएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लिस लाइक करें और शेयर करें Thank you. Zohar. Good night.